दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने iPhone me 5G setting कैसे कर सकते हैं। ओके, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले तो चले जाना है अपने आईफोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऊपर ही, यहाँ पे मोबाइल सर्विसेज का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऊपर की साइड एक ऑप्शन दिखेगा मोबाइल डाटा ऑप्शंस का, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा वॉइस एंड डाटा का। ओके, तो आप इस पे क्लिक करिए। आपके में यहाँ पे ये लगा होगा। ओके, तो आपको सिंपली 5G auto पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ही आप इस पे क्लिक कर देंगे आपके में ऑटो, अब ये क्यों है ऑटो, मतलब जब भी क्या है मतलब 5G available होगा तो वो ऑटोमेटिकली 5G में स्विच हो जाएगा, 5G speed आपको मिलेगी। 5G नहीं अवेलेबल होगा तो फिर आपको 4G speed ही मिलेगी, या जो भी अवेलेबल होगा वो मिलेगी। ओके, या फिर इसके अलावा नीचे जैसे यहाँ पे लिखा 5G auto uses 5G only when needed for performance while optimising battery life. तो मान लीजिए आपको 5G available है तो इसमें क्या होगा, वो तभी यूज करेगा जब परफॉर्मेंस के लिए रिक्वायर्ड है, नीडेड है स्पीड। ओके, 5G तो वो यूज करेगा। और अगर आप यहाँ पे 5G on use कर देंगे तो ये जो है 5G on uses 5G whenever it is available, जब भी अवेलेबल होगा आपका 5G तो वो 5G ही यूज करेगा। ओके, लिखा है आ, बल्कि मतलब लेकिन ये जो है आ, बैटरी लाइफ रिड्यूस कर सकता है, बट लेकिन फिर भी ये 5G ही यूज करेगा। ओके, तो आप यहाँ पे 5G auto select कर दीजिए, उसके बाद बैक कर लीजिए, यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा और बस आपके में अब 5G जो है स्पीड आने लगेगी। और इसके अलावा आप एक चीज कर लीजिएगा, यहाँ पे बैक करिएगा, यहाँ पे नेटवर्क प्रोवाइडर सर्विसेज पे क्लिक करिए, नहीं यहाँ पे क्लिक करिएगा आप आ, नेटवर्क सिलेक्शन पे, इस पे क्लिक करिएगा। और यहाँ पे अगर आपने मैनुअली सेलेक्ट कर रखा है तो आप इसको ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर दीजिएगा ऑन करके। ओके, ऑटोमेटिक सेलेक्ट करेंगे तो फिर जो भी जिस भी टाइप का नेटवर्क अवेलेबल होगा वो उससे कनेक्ट हो जाएगा। ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर देंगे यहाँ पे तो फिर जो भी नेटवर्क अवेलेबल होगा 4G या फिर 5G वो आपका फोन यूज करने लगेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।